UP BEd का Eligibility Criteria बहुत सिंपल सा है कि ग्रेजुएशन में मिनिमम न्यूनतम आपके 50% मार्क्स हो। कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसके 50% मार्क्स भी ना हो और उसने समय रहते वक्त के साथ उसने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया, तो वो अपने पीजी की डिग्री के बेसिस पर भी फॉर्म फिल कर सकता है। वैसे तो 99% कैंडिडेट्स अपने ग्रेजुएशन के बेसिस पर फॉर्म फिल करते हैं, ग्रेजुएशन पर ही वो एलिजिबल रहते हैं। 90% लोगों का 50% से ऊपर रहता ही रहता है। कोई ऐसा है जिसका मिनिमम एलिजिबिलिटी परसेंटेज वाला क्राइटेरिया नहीं फुल फिल हो रहा है, तो ध्यान दीजिएगा कि रिजर्वेशन के बेसिस पर भी, कैटेगरी के बेसिस पर भी इस 50% में रिलैक्सेशन दिया जाता है। बाकी का आपने पीजी कर रखा है तो आप उस डिग्री के बेसिस पर भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। कोई भी ऐसा कैंडिडेट है जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से है, टेक्नोलॉजी बैकग्राउंड से है और उसने उस फील्ड में ग्रेजुएशन कर रखा है, लेट्स से इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में, तो वहां पर मिनिमम आपको 55% मार्क्स होना जरूरी है। इन शॉर्ट मैं बोलूं तो बीए, बीएससी, बीकॉम कोई भी और फील्ड का डिग्री है तो 50% मार्क्स आपका होना चाहिए, और बीटेक बीई वाला कैंडिडेट है तो मिनिमम 55% मार्क्स आपके होने चाहिए। और जो शास्त्री लिखा है बेसिकली जो संस्कृत बैकग्राउंड से कैंडिडेट है उनके लिए है, तो वहां पर भी 50% marks as eligibility criteria required है। ध्यान दीजिएगा, रिजर्वेशन वगैरह का बेनिफिट, कोई भी एक्स्ट्रा, अ, मेरिट बनाने में बेनिफिट केवल और केवल उत्तर प्रदेश के डोमिसाइल वालों के लिए है, जिनके पास उत्तर प्रदेश का निवास प्रमाण पत्र है। केवल और केवल कोई भी कैटेगरी का रिजर्वेशन, चाहे पीडब्ल्यूडी हो, ओबीसी, एससी, एसटी या कोई और कैटेगरी हो, केवल और केवल उत्तर प्रदेश के डोमिसाइल वालों के लिए वैलिड है। बाकी के सभी कैंडिडेट्स जनरल कैटेगरी में आते हैं, अनरिजर्व कैटेगरी में आते हैं। क्वेश्चन उठता है कि सर मैं यूपी के बाहर का हूं तो क्या मैं UP BEd का फॉर्म नहीं फिल कर सकता हूं? नहीं नहीं, बिल्कुल फिल कर सकते हो, बिल्कुल फिल कर सकते हो तुम, लेकिन तुम्हारा कैटेगरी जनरल रहेगा, कोई भी कैटेगरी वाला बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। फिर उठता है कि सर कितना अटेम्प्ट दे सकते हैं UP BEd का पेपर? देखो कोई ऐसा अटेम्प्ट पर कोई बैरियर नहीं है, तुम दो, 2024 में दे लो, 25 में दे लो, 26 में दे लो, 28 में दे लो, 2030 में दे लो, जितनी बार चाहो उतनी बार UP BEd का पेपर दे सकते हो, कोई ऐसा अटेम्प्ट पे लिमिट नहीं। बाकी का चैनल के प्लेलिस्ट में जाना है, UP BEd जेई 2024 वाला प्लेलिस्ट देखना है, सो that UP BEd के रिगार्डिंग कंप्लीट डिटेल में तुम समझ पाओ, कंप्लीट डिटेल में प्रिपेयर कर पाओ, कंप्लीट डिटेल में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखने के लिए मिले। UP BEd जेई 2024 वाला प्लेलिस्ट देखिए। बाकी गूगल पर Delhi Bytes सर्च करिए, सबसे टॉप पर Delhi Bytes dot in website आएगा, या फिर गूगल प्ले स्टोर में जाकर Delhi Bytes का ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, वहां से फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रीवियस ईयर पेपर वगैरह देखने के लिए मिल जाएगा। And one of the best notes भी आप UP BEd के लिए परचेज कर सकते हैं Delhi Bytes के एप्लीकेशन में जाकर। बाकी Teacher Education Resource वाला Telegram ग्रुप, अगर आप टीचर बनने के लिए सोच रहे हो तो जरूर से ज्वाइन करना। One of the best Telegram group है, जहां पर Delhi Bytes के बहुत सारे एस्पायरिंग टीचर्स के लिए ऑनलाइन वेबिनार मीट होते हैं, बहुत सारे सेमिनार मीट भी होते हैं, जहां पर अच्छे खासे टीचर्स आकर जो भी टीचिंग फील्ड के एस्पेक्ट होते हैं उन पे हम लोग चर्चा करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। तो इन सब के लिए आप Delhi Bytes के वेबिनार, सेमिनार मीट ज्वाइन कर सकते हो। इसका डिटेल आपको Teacher Education Resource वाले Telegram ग्रुप में देखने के लिए मिलता है। एंड, uh, यस,
दिल से, दिल से।
सीटेट मतलब? सीटेट मतलब? और यस, उसके बाद भी कोई डाउट और क्वेरी रह जाए तो आप मेरे से Instagram पर भी जुड़ सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर ये यूजर आईडी डायरेक्टली आप Instagram पर सर्च करिए। पेपर UP BEd का आज भी ऑफलाइन मोड में होता है, ओएमआर शीट मिलता है। बेसिकली एक एग्जाम सेंटर एलोकेट होगा, वहां पर आपको क्वेश्चन पेपर बुकलेट मिलेगा और साथ में एक आंसर मार्क करने वाला शीट मिलेगा। हर क्वेश्चन के आगे चार ऑप्शन दिया रहेगा, जो भी सही ऑप्शन सही रहेगा आप उस ऑप्शन को बेसिकली बबल करोगे, गोला करोगे। तो ध्यान दीजिए, ओएमआर में मोड में पेपर होता है, ऑफलाइन मोड में होता है। पेपर इंग्लिश हिंदी दोनों में रहता है, जिस लैंग्वेज में आप पेपर को पढ़ के अटेम्प्ट करना चाहो आप कर सकते हो। तो पेपर UP BEd का बाईलिंगुअल होता है और हर एक क्वेश्चन जो है UP BEd में दो नंबर का होता है। ध्यान दीजिएगा, टू मार्क्स का क्वेश्चन होता है, लेकिन निगेटिव UP BEd में वन फोर्थ नहीं है, UP BEd में वन थर्ड निगेटिव है। तो UP BEd में तुक्का मारने वाला कोशिश आप मत करिएगा, क्योंकि निगेटिव मार्किंग बहुत ज्यादा है। कोई भी क्वेश्चन अगर आप गलत करोगे तो आपका जो सही वाला क्वेश्चन है उसमें से भी मार्क्स घटा दिया जाएगा और वन थर्ड मार्क्स निगेटिव है। तो प्लीज अंधी तुक्का नहीं मारना UP BEd के पेपर में। पेपर स्ट्रक्चर देख लेते हैं, थोड़ा सा ब्लर दिखेगा आपको, लेकिन ये मैंने ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस से ले रखा है सो that आपको बहुत डिटेल में समझ में आए। UP BEd में बेसिकली होता क्या है, दो प्रश्न पत्र आते हैं, दो क्वेश्चन पेपर आता है, पहला प्रश्न पत्र, दूसरा प्रश्न पत्र। तो आपको समझना क्या है यहाँ पर कि दो क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा UP BEd में, एक मॉर्निंग शिफ्ट में होता है, एक इवनिंग शिफ्ट में होता है। तो जो पहले शिफ्ट में पेपर होगा उसमें आपको जो टोटल क्वेश्चंस देखने के लिए मिलेंगे टोटल सौ मिलेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, पहला जो जनरल नॉलेज का सेक्शन होता है पचास क्वेश्चन का, सभी बच्चों को उसको करना है। टोटल जो है देखोगे एक क्वेश्चन दो नंबर का है तो fifty into two is equal to hundred, तो इसीलिए दिया हुआ है कि हंड्रेड मार्क्स का है। तो जो पार्ट, जो पहला प्रश्न पत्र होगा वो दो भाग में बटा होगा, खंड अ, खंड ब, ए और बी सेक्शन में डिवाइडेड रहेगा। तो पहले सेक्शन में जनरल नॉलेज के क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा, पचास क्वेश्चन जनरल नॉलेज के। ध्यान देना, सेक्शन बी में ना लैंग्वेज का पेपर आता है, तो या तो तुम इंग्लिश चूज कर लो या तो तुम हिंदी चूज कर लो। पेपर में दोनों ही क्वेश्चन दिए रहेंगे, तो आप हिंदी वाले हो तो हिंदी वाला अटेम्प्ट करना, इंग्लिश वाले हो तो इंग्लिश वाला अटेम्प्ट करना। तो देखो यहां पर क्या होगा, या तो इंग्लिश का दे लो या तो हिंदी का दे लो, जो भी भाषा आप चुनोगे उसी पर्टिकुलर भाषा का पचास क्वेश्चन आप करोगे। अगर आप हिंदी चूज करते हो तो हिंदी के पचास क्वेश्चन करोगे, अगर आप इंग्लिश मीडियम के हो तो इंग्लिश के पचास क्वेश्चन करोगे, और यहाँ इंटू टू कर लोगे तो हंड्रेड, तो ये हो जाएगा टोटल आपको दो सौ नंबर का पेपर देखने के लिए मिलेगा और सौ क्वेश्चन रहेंगे। कुल समय मिलेगा पेपर वन के लिए तीन घंटे, थ्री आवर्स का पेपर होगा। उसी तरह सेकंड शिफ्ट में आपको पेपर टू मिलेगा। पेपर टू भी दो भाग में बटा रहेगा, सेक्शन ए सेक्शन बी। तो जो सेक्शन ए है कंपलसरी होगा, जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट आपको देखने के लिए मिलेगा, quantitative aptitude, mental ability, reasoning वगैरह क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे।
तो यहाँ क्या होगा, 50 क्वेश्चन आएगा, 50 इंटू टू करोगे तो हो जाएगा 100, 100 मार्क्स। तो टोटल जो है ना ये जनरल एप्टीट्यूड वाला जो है सामान्य अभिरुचि परीक्षण जो दे रखा है ये सबके लिए कंपलसरी है, सबको करना है। तो यहाँ पर ये सेक्शन ए है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा प्रश्न पत्र दो यानी कि जो दूसरा सेकंड शिफ्ट में जब आप पेपर बैठोगे तब, ठीक है। तो ये जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट पूछेगा आपसे। फिर उसके बाद क्या होगा, उसमें पार्ट बी वाले में जानते हो तुमको आगे जो है, जो जब तुम सेकंड शिफ्ट में पेपर दोगे तो उसमें भी जो है पेपर टू में भी जो है आपको सेक्शन बी रहेगा, सेक्शन ए सेक्शन बी। तो इसमें अब क्या है, अब आप जिस स्ट्रीम के हो, जैसे मान लो आप आर्ट के हो, साइंस के हो, कॉमर्स के हो, एग्रीकल्चर के हो, कला, विज्ञान, वाणिज्य, कृषि, कोई एक इसमें से आप चुनोगे। तो जैसे मान लो कला वाला चुनता है तो उसको कला के 50 क्वेश्चन आएंगे, विज्ञान वाला साइंस का चूज करता है तो उसको साइंस के 50 क्वेश्चन आएंगे, वाणिज्य वाला है तो उसको वाणिज्य के पचास, पचास क्वेश्चन, कृषि वाला है तो कृषि के 50 क्वेश्चन। इन चारों सेक्शन में से कोई एक सेक्शन आप चूज करोगे जिसके टोटल टू टोटल 50 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे। तो ये जो आपके स्क्रीन पर पेपर स्ट्रक्चर बना हुआ है, ये पेपर स्ट्रक्चर बेसिकली फॉलो होता है। तो बेसिकली है क्या कि UP BEd का जिस दिन पेपर होता है उस दिन केवल आप UP BEd का पेपर ही दोगे। सुबह तीन घंटे का पेपर होता है, बीच में एक दो घंटे का गैप होता है, फिर उसके बाद दूसरा पेपर आता है तीन घंटे का, और पहला पेपर भी ये सेक्शन ए सेक्शन बी में बटा होता है, दूसरा पेपर भी सेक्शन ए सेक्शन बी में बटा होता है, और अकॉर्डिंगली आपको अटेम्प्ट करना होता है। वापस से बात को मैंने और सिंप्लीफाई कर दिया है कि देखो भैया मोड ऑफ एग्जामिनेशन क्या है, ऑफलाइन होगा, ओएमआर शीट बेस्ड एग्जामिनेशन है। टोटल कितने पेपर होते हैं, paper one, paper two, morning evening shift में रहता है, दो पेपर होता है। ड्यूरेशन ऑफ एग्जाम क्या है, थ्री आवर। हर पेपर के लिए आपको तीन घंटे मिलेंगे, हर पेपर के लिए आपको तीन घंटे मिलेंगे, यानी कि 180 मिनट मिलेंगे। मैक्सिमम मार्क्स कितना है हर पेपर का, 200। हर पेपर में कितना क्वेश्चन आपको करना है, 100 क्वेश्चन। जैसे यहाँ पीछे मैंने मेंशन किया था 50 एक सेक्शन में, 50 एक सेक्शन में, यहाँ सामने भी मेंशन है कि 50 एक सेक्शन में, 50 एक सेक्शन में, तो टोटल 100 क्वेश्चन आप करोगे। क्वेश्चन का टाइप कैसा रहेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन रहेंगे, कोई एक ऑप्शन सही होगा, बाकी के तीन ऑप्शन उसमें से गलत होंगे। और निगेटिव मार्किंग कितना है, वन थर्ड। तो जैसा कि मैंने मेंशन किया पेपर वन, जैसा कि मैंने मेंशन किया पेपर वन होंगे, पेपर टू होगा, पेपर टू में जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट सबके लिए कॉमन है, जनरल नॉलेज सबके लिए कॉमन है पेपर वन में। लैंग्वेज कोई एक चूज करोगे, हिंदी या इंग्लिश, हिंदी मीडियम वाले तो पचास हिंदी के करोगे, इंग्लिश मीडियम वाले तो पचास इंग्लिश के करोगे, दोनों नहीं करना है, कोई एक ही आप करोगे। उसी तरह सब्जेक्ट स्पेसिफिक टॉपिक, साइंस से हो, कॉमर्स से हो, आर्ट से हो, एग्रीकल्चर से हो, इन चारों सब्जेक्ट्स में से कोई एक आप चूज करोगे, या तो तुम साइंस का ही पचास क्वेश्चन करोगे, या तो तुम कॉमर्स का करोगे, या तो आर्ट्स का करोगे, या तो एग्रीकल्चर का करोगे। दूसरे स्ट्रीम का क्वेश्चन नहीं करना है, तो जिस स्ट्रीम के आप हो उसी स्ट्रीम का पचास क्वेश्चन आपको टोटल बेसिकली अटेम्प्ट करना होगा। एक्सपेक्टेड एग्जाम शेड्यूल क्या है ये अभी तक फाइनल नहीं है, जब तक ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस रिलीज ना हो जाए। माना जा रहा है कि, कि फॉर्म रिलीज जो है हो सकता है कि मार्च वार्च के मंथ में हो, और जो एग्जाम का डेट है अप्रैल नहीं हो सकता है, शायद जून में भी पेपर जा सकता है, क्योंकि चुनाव वगैरह के कारण पेपर हो सकता है जून में चला जाए, तो हो सकता है पेपर कुछ दिन बाद हो, तो पेपर जून में भी एक्सपेक्टेड है। टोटल सीट्स देख लेते हैं UP BEd में कितना है। देखो यार, UP BEd में प्राइवेट कॉलेजेस की सीट भर भर के हैं। ऐसे ऐसे जगह कॉलेज हैं जहां पर कुत्ता पेशाब करने ना जाता हो ना, वहां भी कॉलेज खुले हुए हैं। ऐसा यूपी में सिचुएशन है। तो आपको देखने के लिए मिलेगा कि उत्तर प्रदेश में B.Ed करने के लिए एक लाख छियानवे हजार सीट है। मोटी मोटा मैं बोलूं तो टोटल दो लाख सीट है उत्तर प्रदेश के B.Ed में, दो लाख, ध्यान दीजिएगा, इन टोटल दो लाख सीट है। तो यानी कि फॉर्म भरने वाले को एडमिशन तो मिल ही जाएगा, चाहे गधा हो, चाहे घोड़ा हो, चाहे खच्चर हो, सबको एडमिशन मिल जाएगा। कहने का अर्थ इतना है कि दो लाख सीट है तो सबको एडमिशन तो मिल ही जाएगा। पॉइंट क्या है इसमें, लगभग ध्यान दीजिएगा, ये सब कुछ अप्रोक्स में डेटा है, लगभग एक लाख छियालीस, एक लाख छियासी हजार सीट प्राइवेट है। One lakh eighty six thousand seats केवल और केवल प्राइवेट कॉलेजेस का है, जहां पर B.Ed करने का खर्चा आपको साठ हजार से एक लाख रुपए तक आ जाएगा आराम से। और मात्र और मात्र केवल दस हजार सीट ऐसे हैं जो गवर्नमेंट कॉलेज है। और गवर्नमेंट कॉलेजेस का फीस कितना है, कुछ ऐसे भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं जिनका साल भर का B.Ed का फीस मात्र पांच हजार छह हजार है, और कुछ ऐसे हैं जिनका दस हजार, बारह हजार, पंद्रह हजार है, पंद्रह सोलह हजार मैक्सिमम मान के चलो गवर्नमेंट कॉलेज का यूपी के B.Ed का फी है। यहां पर आप देख सकते हो, मैंने मेंशन भी कर रखा है कि भैया प्राइवेट कॉलेज का फी फर्स्ट ईयर में कितना लग जाएगा, सेकेंड ईयर में कितना लग जाएगा, ये मिनिमम है। अभी जब तुम कॉलेज में जाओगे तो और भी बहुत एडिशनल फीस होता है। ये जो मेंशन है ट्यूशन फीस है फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का, दो साल के B.Ed का। गवर्नमेंट कॉलेज में फर्स्ट ईयर में पंद्रह हजार, बारह हजार, इससे कम भी आपको देखने के लिए मिलेगा। और टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो है इंक्रीज और डिक्रीज होते रहते हैं, क्योंकि अच्छे खासे UP BEd में कॉलेजेस आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। ये complete seat structure, fee structure, minimum basic आपके सामने मेंशन है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। बाकी का UP BEd में श्योर शॉट सिलेक्शन के लिए, श्योर शॉट परफॉर्मेंस बूस्ट करने के लिए, श्योर शॉट गवर्नमेंट कॉलेज पाने के लिए Delhi Bytes का संपूर्ण वाला नोट्स आप प्रेफर कर सकते हो। बहुत जल्द Delhi Bytes के ऐप में डाल दिया जाएगा, मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपए का। जिस भी पर्टिकुलर स्ट्रीम के आप हो उस स्ट्रीम का नोट्स जाकर आप ले सकते हो। उससे one of the best preparation आप UP BEd के लिए कर सकते हो। इंग्लिश हिंदी दोनों में ही आपको संपूर्ण वाला नोट्स बहुत जल्द Delhi Bytes के ऐप में देखने के लिए मिल जाएगा। उसको आप गूगल के प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। Do join them, subscribe to Delhi Bytes, stay tuned, stay updated, do comment your views. God bless you all and have a nice day.